सो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मनीष विश्वकर्मा और आपका हमारे यूट्यूब चैनल MV classes में हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए कक्षा बारहवीं रसायन विज्ञान अध्याय सोलह दैनिक जीवन में रसायन के इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव लेकर आया हूं, जो कि आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपकी बोर्ड परीक्षा काफ़ी निकट है, इसलिए आप इन ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चनों को अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। यह इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इन्हीं ऑब्जेक्टिव में से आपसे बोर्ड परीक्षा में ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे। आपको एक ही वीडियो में संपूर्ण ऑब्जेक्टिव, इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव प्रोवाइड किए जाएंगे। सो वीडियो को देखने के पश्चात वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो लंबी हो सकती है लेकिन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक अवश्य देखते रहे और वीडियो को देखने के पश्चात वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चलिए वीडियो को बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। सर्वप्रथम आपको बहुविकल्पी प्रश्न दिखाए जाएंगे, जिनमें आपको चार ऑब्जेक्टिव दिए जाते हैं और उनमें से आपको एक सही आंसर बताना होता है। चलिए हम इन्हें स्टार्ट करते हैं। आपको सर्वप्रथम एक ऑब्जेक्टिव दिया गया है जो इस प्रकार है, निम्नलिखित एंटीबायोटिक में किस एंटीबायोटिक की खोज सर्वप्रथम हुई थी? तो आपको बताना है कि जो आपको ऑप्शन दिए गए थे गए हैं इनमें से कौन सा ऐसा एंटीबायोटिक है जिसकी खोज सर्वप्रथम हुई थी। तो चलिए हम पहले ऑब्जेक्टिव को पढ़ लेते हैं क्या क्या दिया गया है। तो पहला आपको दिया गया है क्लोरोमाइसेटिन, आपको पहला जो दिया गया है क्लोरोमाइसेटिन, दूसरा पेनिसिलिन तथा तीसरा दिया गया है एम्पीसिलिन तथा चौथा दिया गया है आपको स्ट्रेप्टोमाइसिन। तो आपको दिया जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से आपको बताना है एंटीबायोटिक की खोज सर्वप्रथम किसकी सर्वप्रथम एंटीबायोटिक की खोज हुई थी। तो आपका जो इसका सही आंसर होगा पेनिसिलिन, इसका सही आंसर होगा आपका पेनिसिलिन। पेनिसिलिन एंटीबायोटिक की खोज सर्वप्रथम हुई थी। तो आपको लिखना है पेनिसिलिन एंटीबायोटिक की खोज सर्वप्रथम हुई थी, आपको इसे याद रखना है, जो कि आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए दूसरा देख लेते हैं, एंटीबायोटिक है। आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से आपको बताना है कि कौन सा एंटीबायोटिक है। तो आपको ऑप्शन दिए गए हैं पैरासीटामोल, पैरासीटामोल तथा दूसरा दिया गया है प्रोकेन तथा तीसरा दिया गया है आपको जाइलोकेन, चौथा आपको दिया गया है क्लोरोमाइसेटिन। आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको एंटीबायोटिक बताना है कौन सा एंटीबायोटिक है। तो आपका इसका आंसर होगा आंसर होगा क्लोरोमाइसेटिन। आपका आंसर होगा द नंबर का क्लोरोमाइसेटिन। जो एंटीबायोटिक है इनमें से यह होगा क्लोरोमाइसेटिन। चलिए तीसरा नंबर का ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। तीसरा आपको दिया गया है एंटी एंटीपायरेटिक है। आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से आपको एंटीपायरेटिक बताना है कि कौन सा एंटीपायरेटिक है। तो आपको ऑप्शन दिए गए हैं प्रोकेन, एस्प्रिन, कोकेन तथा पेनिसिलिन। आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से एंटीपायरेटिक बताना है कि एंटीपायरेटिक कौन सा है। तो आपका इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका एस्प्रिन। जो एस्प्रिन होता है वो एंटीपायरेटिक होता है। चलिए आगे देखते हैं। आपको संपूर्ण ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन एक ही वीडियो में बताए जा रहे हैं। सो वीडियो को देखने के पश्चात वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपने पहले के जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन के वीडियो है वो अपलोड कर दिए गए हैं, अगर आपने उन्हों उन्हें नहीं देखा है तो जल्दी जाकर उन्हें देख लीजिए, क्योंकि वो आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपकी बोर्ड परीक्षा में लगभग 32 अंक के प्रश्न ऑब्जेक्टिव टाइप पूछे जाएंगे और मैं जो ऑब्जेक्टिव बता रहा हूं उन्हीं में से आपके 32 अंक के ऑब्जेक्टिव आएंगे, ये मैं आपसे वादा करता हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आपका जो ऑब्जेक्टिव पूछा गया है वो कुछ इस प्रकार है। तो आपको चौथा दिया गया है सल्फाडाइजिन है। आपको इन जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से बताना है कि सल्फाडाइजिन कौन है। तो आपको पहला दिया गया है प्रतिसूक्ष्म जैविक। आपको जो सल्फाडाइजिन बताना है सल्फाडाइजिन क्या है, तो आपको दिया गया है प्रतिसूक्ष्म जैविक, प्रति अम्ल, ज्वरनाशी तथा निद्राकारी। तो आपको बताना है सल्फाडाइजिन क्या है। तो आपका इसका आंसर होगा प्रतिजैविक। जो सल्फाडाइजिन होता है यह प्रतिसूक्ष्म जैविक होता है। प्रतिसूक्ष्म जैविक ये सूक्ष्म जीवों का विरोध करता है, इनकी वृद्धि को रोक देता है तथा इन्हें नष्ट कर देता है। पांचवा आपको दिया गया है, पांचवा क्या दिया गया है, डिटोल है। आपको बताना है कि डिटोल क्या होता है। तो आपको ऑप्शन दिए गए हैं पूति पूतिरोधी, ये पूर्तिरोधी नहीं है, पूतिरोधी है। पूतिरोधी, सम्मोहक, पूतिरोधी, सम्मोहक, पीड़ाहरी तथा निश्चेतक। आपको बताना है ऑप्शन में से डिटोल क्या है। तो आपका इसका जो सही आंसर होगा वो होगा पूतिरोधी। डिटोल क्या होता है, पूतिरोधी होता है। डिटोल क्या होता है, पूतिरोधी। चलिए छठा देख लेते हैं। छठा आपको दिया गया है मलेरिया अवरोधक है। आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से मलेरिया अवरोधक कौन सा है आपको बताना है। तो ऑप्शन दिए गए हैं डिटोल, फिन एसिटल, फिन एसीटोन, फिन एसीटोन तथा कोकेन, क्लोरोक्विन। तो आपको बताना है कि मलेरिया अवरोधक कौन सा है। तो आपका इसका जो सही आंसर होगा, इसका सही आंसर होगा आपका जो छठा का आपको सही आंसर होगा वो होगा आपका मलेरिया अवरोधक है क्लोरोक्विन। आपका इसका सही आंसर होगा क्लोरोक्विन। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे भी आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए जा रहे हैं, सो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सातवां आपका दिया गया है पूतिरोधी है। आपको बताना है पूतिरोधी जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से कौन सा है। पैरासीटामोल ऑप्शन दिए गए हैं पैरासीटामोल, एस्प्रिन, टिंचर आयोडीन तथा प्रोकेन। तो आपको इनमें से बताना है कि प्रतिरोधी कौन सा है। तो इसका सही आंसर होगा टिंचर आयोडीन। तो टिंचर आयोडीन होता है, यह प्रतिरोधी होता है जो जीवाणुओं की वृद्धि एवं उनको नष्ट कर दे, वृद्धि को रोक देता है तथा उनको नष्ट कर देता है। आठवां आपको दिया गया है एंटी फर्टिलिटी है। आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से एंटी फर्टिलिटी कौन सा है। तो ऑप्शन दिए गए हैं मेस्ट्रानोल, पेनिसिलिन, क्रोसिन तथा प्रोकेन। आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको एंटी फर्टिलिटी बताना है कि एंटी फर्टिलिटी कौन सा है, एंटी फर्टिलिटी कौन सा है। तो आपका इसका जो सही आंसर होगा वो होगा मेस्ट्रानोल। जो मेस्ट्रानोल होता है ये एंटी फर्टिलिटी होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे के प्रश्नों को देखते हैं। आगे के प्रश्नों को देख लेते हैं। नोवा आपको दिया गया है, नोवा क्या दिया गया है? नोवा दिया गया है निम्नलिखित में से किस औषधि का खोज, निम्नलिखित में से किस औषधि की खोज एलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। आपको बताना है जो ऑप्शन दिए गए हैं गए हैं इनमें से एलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किसकी खोज की थी। तो आपको पहला दिया गया है स्ट्रेप्टोमाइसिन, आपको जो पहला दिया गया है स्ट्रेप्टोमाइसिन, क्लोरोमाइसेटिन तथा पेनिसिलिन और एस्प्रिरिन। एस्प्रिरिन आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको जो एलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने खोज की थी उसको बताना है। तो नोवे का जो है आपका आंसर होगा पेनिसिलिन। पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? एलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए मैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो लाता रहता हूं। और बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट करें, क्योंकि जो मैं वीडियो अपलोड करता हूं वो आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपको बोर्ड परीक्षा में अच्छे से अच्छे अंक लाना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट करें, जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ आप तक पहुँचे सबसे पहले। चलिए आगे बढ़ते हैं। दसवां आपको दिया गया है, दसवां देख लीजिए आप कौन सा दिया गया है। दसवां आपको दिया गया है सेलाल का उपयोग होता है। जो सेलाल होता है उसका उपयोग कहाँ होता है आपको बताना है। तो आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको सेलाल का उपयोग बताना है कि सेलाल का उपयोग कौन सा है। एंटीसेप्टिक है, सेलाल का उपयोग क्या एंटीसेप्टिक है, एंटीपायरेटिक है या अ एवं बा दोनों है। एंटीसेप्टिक तथा एंटीपायरेटिक दोनों है या उपरोक्त में से कोई नहीं है। तो आपका जो सही आंसर होगा सा एंटीसेप्टिक तथा एंटीबायोटिक दोनों। जो सेलाल होता है इसका उपयोग एंटीसेप्टिक में भी किया जाता है और एंटीपायरेटिक में भी किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे के प्रश्नों को देखते हैं। अब हम जो रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए इस प्रकार का प्रश्न देखेंगे जो आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए हम देख लेते हैं रिक्त स्थान को।
आपको दिया गया है, पहला रिक्त स्थान दिया गया है, ऐसा पदार्थ जो अमाशय की प्रति अम्लता को कम कर देता है। तो अमाशय की प्रति अम्लता को कम करने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं, आपको यह बताना है। तो अमाशय की प्रति अम्लता को कम करने वाले को एंटासिड बोला जाता है, आपको पता होना चाहिए, एंटासिड, एंटासिड बोला जाता है। आपको आंसर नीचे लिखकर भी दिए गए हैं, सो आपको यहाँ पर जो समझ में नहीं आ रहा है उसे आप नीचे देख लेना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका जो आंसर होगा एंटासिड होगा। वह कौन सा पदार्थ होता है जो अमाशय की अम्लीयता को कम कर देता है, अर्थात प्रति अम्लीय कौन होता है, तो एंटासिड होता है। दूसरा आपको दिया गया है, दूसरा आपको जो दिया गया है वो कुछ इस प्रकार है। तो दूसरा आपको दिया गया है आयोडीन एक प्रबल है। आयोडीन एक प्रबल क्या है, तो आपको बताना है आयोडीन एक प्रबल क्या है। तो एंटीसेप्टिक, आयोडीन के टिंचर का उपयोग एंटीसेप्टिक के रूप में किया जाता है कि नहीं, आयोडीन का उपयोग एंटीसेप्टिक के रूप में किया जाता है। तो यह है एक प्रबल एंटीसेप्टिक है जो कि जीवाणुओं की वृद्धि, जीवों की वृद्धि, सूक्ष्म जीवों की वृद्धि तथा उनकी गुणन को रोक देता है और उनको नष्ट कर देता है। चलिए आगे देखते हैं और तीसरा कौन सा दिया गया है, शरीर का ताप कम करने वाली औषधियाँ क्या कहलाती है। तो शरीर का जो ताप होता है अर्थात बुखार, जब बुखार कहते हैं हम, शरीर का तापमान बढ़ जाता है तो उसे कम करने वाली औषधि को क्या कहते हैं, आपको बताना है। तो शरीर का जो कम ताप करती है उन औषधियों को ज्वरनाशी कहते हैं। ज्वरनाशी इन औषधियों को कहते हैं, क्या कहते हैं, ज्वरनाशी, इन औषधियों को ज्वरनाशी कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौथा नंबर का जो आपका दिया गया है, शल्य क्रिया के उपकरणों को साफ करने के लिए प्रयुक्त रासायनिक द्रव होता है। आपको बताना है जो शल्य क्रिया के उपकरण होते हैं उनको साफ किससे किया जाता है, वह द्रव कौन सा होता है। तो वह द्रव जो होता है आपका जीवाणुनाशी होता है, क्योंकि शल्य चिकित्सा के उपकरणों को साफ करने के लिए किया जाता है जीवाणुनाशी का उपयोग। जीवाणुनाशी शल्य चिकित्सा के उपकरणों पर जो जीवाणु होते हैं उनको नष्ट कर देते हैं, इसलिए इनका उपयोग किया जाता है शल्य उप-, उपकरणों को साफ करने के लिए। चलिए पांचवा देखते हैं, मलेरिया रोधी औषधि है। आपको बताना है कि मलेरिया रोधी औषधि कौन सी है। तो आपका इसका सही आंसर होगा क्विनोन। इसका सही आंसर होगा आपका क्विनोन मलेरिया रोधी औषधि है। जो आपका सही आंसर होगा क्विनोन मलेरिया रोधी औषधि है। चलिए आगे देखते हैं और आगे के प्रश्नों को देख लेते हैं और इनका आंसर भी मैं आपको अभी दिखा देता हूं, आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। चलिए देखते हैं इनके आंसर। तो आपका जो पहला आंसर होगा वो एंटासिड होगा, दूसरा एंटीसेप्टिक, तीसरा ज्वरनाशी तथा तो चौथा जो आंसर होगा जीवाणुनाशी। जीवाणुनाशी का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो शल्य क्रिया के उपकरणों को साफ करने के लिए किया जाता है। आपको ऐसा लिख देना है। क्विनोन क्या है? तो क्विनोन मलेरिया रोधी औषधि है। एंटासिड क्या है? ऐसा पदार्थ जो अमाशय की अम्लता को कम करता है एंटासिड कहलाता है।
तो आयोडीन एक है। आपको अगर पूछा जाए आयोडीन है के है तो एंटीसेप्टिक। एंटीसेप्टिक का उपयोग हम त्वचा पर कर सकते हैं क्योंकि यह जीवित ऊतकों को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे भी आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को दिखाया जाएगा, सो वीडियो तक लास्ट लास्ट तक देखते रहिए। चलिए देख लेते हैं। अब ऑब्जेक्टिव आपके पूरे हो चुके हैं, अब हम जोड़ी देख लेते हैं। जोड़ी में आपको सर्वप्रथम दिया गया है, जोड़ी देख लीजिए, आपको दिया गया है पेनिसिलिन। आपको बताना है इधर जो आपको दिए गए हैं इनमें से पेनिसिलिन का क्या बनेगा। तो पेनिसिलिन होती है जो होती है आपकी प्रथम एंटीबायोटिक। प्रथम एंटीबायोटिक है पेनिसिलिन। आपको पहले भी बताया गया था कि प्रथम एंटीबायोटिक क्या होता है, तो एंटीबायोटिक प्रथम जो एंटीबायोटिक होता है वो पेनिसिलिन होता है। दूसरा आपको दिया गया है एस्प्रिन। एस्प्रिन क्या होता है, तो एस्प्रिन होगा, एस्प्रिन होगा आपका, एस्प्रिन होगा एनाल्जेसिक, एनाल्जेसिक एस्प्रिन होता है। चलिए तीसरा देख लेते हैं प्रेमेत, प्रेमेजीन। प्रेमेजीन का किससे मिलेगा, तो आपका यह होता है प्रतिस्टेमिन, प्रतिस्टेमिन होता है आपका, जो उत्तेजित एवं तनाव को, उत्तेजित मानसिकता एवं तनाव को दूर करता है, प्रतिहिस्टामिन कहलाता है। चलिए चौथा देख लेते हैं। चौथा क्या दिया गया है, एमिटल। एमिटल का आपका किससे मिलेगा, तो एमिटल को आपको मिलाना है प्रशांतक, आपको इसे प्रशांतक से मिला देना है। चलिए पांचवा आपका देख लेते हैं सल्फा पिरिडीन। सल्फा पिरिडीन को आपको जो होगा सल्फा ड्रग्स होगा। सल्फा पिरिडीन का क्या होगा, सल्फा ड्रग्स। सल्फा पिरिडीन को आपको सल्फा ड्रग्स से मिला देना है। तो पेनिसिलिन को आपको प्रथम, प्रथम एंटीबायोटिक से, एस्प्रिन को एनाल्जेसिक से तथा प्रोमेथजीन को आपको प्रतिस्टेमिन से मिला देना है और एमिटल को आपको एमिटल को प्रशांतक से मिला देना है और सल्फा पिरिडीन को सल्फा ड्रग्स से मिला देना है। चलिए आगे देखते हैं। आगे भी आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्नों को दिखाया जाएगा, सो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए हम इन प्रश्नों को देख लेते हैं। आपको दिया गया है जो एक वाक्य में प्रश्न दिए गए हैं उसका पहला जो आपको दिया गया है ये दिया गया है एक गर्भ निरोधक औषधि का रासायनिक नाम लिखना है। आपको एक जो गर्भ, गर्भ निरोधक औषधि का आपको नाम लिखना है कि एक गर्भ निरोधक औषधि का नाम लिखिए, यह आपसे पूछा गया है। तो एक गर्भ निरोधक औषधि जो होती है आपकी वो होती है मास्ट्रेनल। आपकी जो गर्भ निरोधक औषधि होती है वो होती है मास्ट्रे, मास्ट्रेनल। यह आपको लिख लेना है, मास्ट्रेनल गर्भ निरोधक औषधि होती है। दूसरा आपसे पूछा गया है कि औषधियाँ जो, वे औषधियाँ जो प्रतिजैविक के समान कार्य करती है लेकिन प्रतिजैविक नहीं है। तो कौन सी है? सल्फा ड्रग्स। जो सल्फा ड्रग्स होती है ये औषधि जो प्रतिजैविक के रूप में कार्य भी करती है लेकिन प्रतिजैविक नहीं है। आपको तीसरा, आपको इसका आंसर सल्फा ड्रग्स लिख लेना है। सल्फा ड्रग्स क्या होता है? प्रतिजैविक के समान कार्य तो करता है लेकिन प्रतिजैविक नहीं होता है। आपको तीसरा दिया गया है रसायन जो तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। रसायन जो तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है कौन सा रसायन होता है? तो आपको बताना है कि वो होता है पूतिरोधी। पूतिरोधी जो होता है रसायन, पूतिरोधी रसायन होता है, यह तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। तो आपको चौथा दिया गया है, चौथा आपको क्या देगा, दिया गया है घावों, ये धावों नहीं, घावों पर सूक्ष्म जीवाणुओं की वृद्धि को रोकने के लिए प्रयुक्त रासायनिक पदार्थ कहलाते हैं। तो क्या कहलाते हैं आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर होगा आपका प्रति, आपका जो पांचवा है, नहीं चौथा आपको बताया जा रहा है, घावों का सूक्ष्म जीवाणुओं की वृद्धि को रोकने के लिए प्रयुक्त रासायनिक पदार्थ क्या कहलाता है? तो आप ये, आपका ये कहलाता है पूति, पूतिरोधी कहलाता है। आपको क्या कहलाता है? पूतिरोधी। पांचवा आपको दिया गया है सूक्ष्म जीवों की वृद्धि रोकने वाले रासायनिक पदार्थ को क्या कहते हैं? तो सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकने वाले रासायनिक पदार्थ को क्या कहते हैं? प्रतिजैविक, प्रतिजैविक कहते हैं। आपको लिख लेना है प्रतिजैविक, प्रतिजैविक कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रतिजैविक कहते हैं। चलिए आगे का देखते हैं। आगे आपको क्या दिया गया है? छठा नंबर को आपको दिया गया है कि पूरे शरीर, पूरे शरीर की अथवा शरीर के किसी भाग विशेष की चैतन्य चेतना शून्य करने वाले रसायन कहलाते हैं। तो जो शरीर होता है उसके शरीर के अंग या पूरे शरीर को चेतन शून्य करने वाले रसायन को क्या कहते हैं? इस प्रकार का प्रश्न पूछा गया है। तो आपका इसका जो सही आंसर होगा, आपका इसका सही आंसर क्या होगा? छठे का आपका सही आंसर होगा निश्चेतक। जो आपकी चेतना को नष्ट कर देता है उसे निश्चेतक कहते हैं। आपको इसमें निश्चेतक, निश्चेतक, निश्चेतक लिख लेना है। चलिए देखते हैं, आपको नीचे ये लिखे भी दिखाए जाएंगे, तो सो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चलिए आपका देखते हैं सातवें नंबर का, शरीर का दर्द, शरीर का द, को दर्द को कम करने हेतु प्रयुक्त कहलाते हैं। जो शरीर का दर्द कम करने के लिए उपयोग में लाए जाते हैं वह क्या कहलाते हैं आपको बताना है। तो आपका जो सही, सही आंसर होगा वो होगा ज्वरनाशी। सातवें आप में पूछा गया था कि शरीर का दर्द को कम करने वाले क्या कहलाते हैं, तो आपका वो कहलाएंगे ज्वरनाशी, ज्वरनाशी कहलाएंगे। आठवां आपको दिया गया है, आठवां जो आपको दिया गया है क्या दिया गया है? आठवां दिया गया है कि ज्वर में आपका जो शरीर का दम दर्द कम ज्वर नाश, ज्वर में शरीर का ताप कर, कम करने वाले हेतु रसायन का नाम लिखिए। जो ज्वर कम करते हैं वो क्या कहलाते हैं? ज्वरनाशी। क्या कहलाते हैं? ज्वरनाशी। तो इस प्रकार देख लीजिए आप नीचे आपको इनके आंसर भी दिखाए जाएंगे, तो आप इनके आंसर देख लीजिए। आपको पीड़ाहारी कहलाते हैं। सॉरी, मैंने सातवां आपको थोड़ा गलत बता दिया था। शरीर का दर्द कम करने वाले को क्या कहते हैं? पीड़ाहारी कहते हैं। शरीर का दर्द कम करने वाले को पीड़ाहारी कहते हैं। आप इनके आंसर लिख लीजिए। आपको सभी आंसर प्रोवाइड लिखे हुए भी प्रोवाइड किए जा रहे हैं, तो आप इन्हें लिख लीजिए। यह आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपने अगर अभी तक हमारे वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब तुरंत करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट करें, जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए आज की वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपको जो आज ऑब्जेक्टिव बताए गए हैं इन्हीं में से आपके जो परीक्षा में बोर्ड परीक्षा होगी उसी में ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे, तो इन ऑब्जेक्टिव को आप याद करना ना भूलें। ये आप ये ऑब्जेक्टिव है जो आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इन ऑब्जेक्टिव को मैंने बहुत ही इम्पोर्टेंट तरीके से छाटा है, जो कि बहुत ही आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए इम्पोर्टेंट है। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।